हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है चैप्टर फर्स्ट का इंट्रोडक्शन, रासायनिक अभिक्रियाएं और समीकरण आप लोग को समझ में आ चुका होगा। अब हम लोग इस चैप्टर में रासायनिक समीकरण को संतुलित करना पढ़ेंगे, जो इस चैप्टर से वीवीआई क्वेश्चन यहाँ से आता है थ्री मार्क्स के लिए। ये वीडियो को अंत तक बने रहें आप लोग। इस वीडियो को अगर देखेंगे तो आप लोग को एकदम बहुत ईजी तरीके से समझाया जा रहा है इसमें कैसे हम लोग संतुलित करेंगे। तो हम लोग पढ़ते हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। रासायनिक समीकरण आप लोग पढ़ चुके हैं। रासायनिक समीकरण बोलते किसको हैं? तो रासायनिक समीकरण जिसमें हम रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले तत्वों के बदले उसके सूत्र और संकेत का प्रयोग करते हैं। तो हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। एक हम लोग समीकरण लेते हैं N two plus H two gives N H three. इसमें देखिए गिन के तो एन है दो और एच है दो, इधर एच तीन है, ये इसके लिए है, यहाँ एन है एक। देखिए एन इधर दो है, इधर एक है, बराबर नहीं है, तो ये अलग अलग है, तो इसको हम लोग बोलेंगे बराबर नहीं होने के कारण इस समीकरण का नाम होगा कंकाली रासायनिक समीकरण। कंकाली मतलब जो संतुलित न हो, कंकाली रासायनिक समीकरण। अगर हम इसे संतुलित कर दें, संतुलित कुछ इस टाइप का होगा, N two plus H two gives N H three है, तो एन एच थ्री में यहाँ पे टू लगेगा, यहाँ पे लगेगा थ्री। अब गिन के यहाँ पे देखिए तीन दूनी छः, यहाँ पे दो, ये दो एन, एन दो, दो तिया छः, ऐसे गुना होगा। तो इसको हम लोग बोलेंगे संतुलित रासायनिक समीकरण। संतुलित रासायनिक समीकरण जो हम लोग यहाँ संतुलित कर रहे हैं वो किस विधि से कर रहे हैं, ये कैसे हुआ ये इस टाइप का, तो इसको हम लोग जो विधि यहाँ पे पढ़ते हैं उस विधि का नाम है हीट एंड ट्रायल विधि। हीट एंड ट्रायल विधि, इस विधि से हम लोग इस समीकरण को संतुलित करते हैं। तो इस विधि में संतुलित करने के कुछ नियम हैं, उस नियम को हम लोग यहाँ समझेंगे और नियम के साथ आप बने रहिए। एक हम लोग समीकरण लेते हैं एग्जाम्पल में, H two plus O two gives H two O. तो ये समीकरण में नियम हम लोग समझते जाएंगे। नियम पहला है, समीकरण को समीकरण को बॉक्स से घेरें, बॉक्स से घेरें। जो समीकरण हम लोग को दिया है उसको बॉक्स से घेरना है। जो हम लोग यहाँ करेंगे वो आपका एग्जाम में ये एक लाइन का समीकरण दिया रहेगा, बाकी सब रफ वर्क में करेंगे। तो समीकरण को बॉक्स से घेर देना है, कुछ इस टाइप का हम लोग इसमें बॉक्स लगा देंगे, कुछ इस टाइप का बॉक्स लगेगा। अब दूसरा है नियम सेकंड, समीकरण को तीन कॉलम में बांटें। समीकरण को तीन कॉलम में बांटें।
समीकरण को तीन कॉलम बांटना है। पहला कॉलम तत्व रहेगा, दूसरा एल एच एस, तीसरा आर एच एस, यानी कुछ इस टाइप का तत्व, दूसरा एल एच एस, तीसरा आर एच एस। तीसरा नियम है समीकरण के तत्वों की संख्या लिखें। समीकरण के तत्वों की संख्या लिखें। जो जो तत्व भाग लगे हैं उनके संख्या लिखना है। तो यहाँ एक है तत्व H, दूसरा है O, इधर दो है, ये भी दो है, इधर दो है, इधर एक है। ये चौ तीसरा नियम हो गया। चौथा नियम हम लोग को लिखना है। चौथा नियम है कम हुए तत्व को गुना कर गुना कर बराबर करें तथा घटे बढ़े घटे बढ़े तत्व को देखें। जो घट बढ़ जाएगा उसको भी देखना है। पांचवा है नियम, गुना अंक को गुना अंक को हमेशा बाईं ओर लिखें, हमेशा बाईं ओर लिखें। जिस अंक से हम गुना करेंगे उसे कौन ओर लिखना है, बाईं ओर। और छठा नियम है गुना अंक बॉक्स के भीतर बॉक्स के भीतर सभी अंकों से गुना होगा, सभी अंकों से गुना होगा। अब हम लोग यहाँ समझना है, तीन हम लोग पढ़ चुके थे। कम हुए तत्व को, तो देखिए यहाँ पे कम कौन है, ऑक्सीजन है। कितना कम है, एक, दो है, इधर एक है, तो इसको हम लोग कितना से गुना करेंगे कि दो आएगा, तो दो से। अब हम लोग पांचवा नियम देखिए, गुना अंक को हमेशा बाईं ओर लिखें। गुना अंक को हमेशा बॉक्स के बॉक्स के कर देते हैं तब बढ़िया होगा। बॉक्स के बाईं ओर लिखें। बॉक्स कहाँ है, ये बॉक्स है, उसके बाईं ओर गुना कहाँ हुआ है, आर एच एस में किसके सीधा, ऑक्सीजन के सीधा, तो यहाँ पे हम लोग दो दे देंगे। अब बॉक्स के बाईं ओर लिखने के बाद गुना अंक बॉक्स के भीतर सभी अंकों से गुना होगा, तो इसके अंदर कौन है, इसके अंदर है हाइड्रोजन, तो वो भी होगा दो से गुना। अब इधर देखिए दो दो कितना हो गया, दो दूनी हो गया चार, इधर है दो, तो ये भी कितना से गुना हो जाएगा, दो से, तो यहाँ पे लग जाएगा दो। इसे हम लोग फ्रेश वाला में गुना कर देंगे। तो काफ़ी इजी तरीके से हीट और ट्रायल विधि से हम लोग एक समीकरण को संतुलित किए। अब इसी टाइप का एक और समीकरण लेते हैं और उसे संतुलित करते हैं।
एक और समीकरण, थोड़ा सा इससे बड़ा समीकरण लेते हैं हम लोग, जैसे Na plus H two O gives N A O H plus H two. इसमें सबसे पहले रफ में सब सब काम होगा। सबसे पहले हम लोग क्या काम करना है, तो सबसे पहले नियम जो हम लोग का कह रहा है, बॉक्स से घेरें। सबसे पहले इसे बॉक्स से घेरें, तो बॉक्स से घेर देना है। उसके बाद इसे तीन कॉलम में बांटना है, तत्व L H S R H S, ये नियम दो था। इसके बाद इसमें है समीकरण के तत्वों की संख्या लिखें। तत्व कौन कौन है, एन ए है, उसके बाद एच है, फिर ओ है। एन कितना है, एक, इधर भी देखिए एक, हाइड्रोजन ये दो, ऑक्सीजन एक, इधर देखिए हाइड्रोजन ये एक है और यहाँ बीच में प्लस है तो प्लस देंगे, इधर दो देंगे, ताकि किससे गुना होगा वो देखेंगे। इधर है एक, ये सब बराबर है, ये बराबर नहीं है। अब हम लोग को यहाँ गुना करना है। मान लीजिए यहाँ पे हम लोग दो से गुना करते हैं तो ये दो दूनी हो गया चार। अगर हम यहाँ दो से गुना कर देंगे तो यहाँ दो से गुना करने से चार और एक पाँच हो जाएगा, जो बराबर नहीं होगा, इसलिए हम लोग इस एक वाला में गुना करेंगे। यहाँ दो से गुना हुआ, यहाँ भी हम लोग का दो से गुना हुआ है, तो ये दो दो से गुना हुआ, ये एच के सीधा हुआ और कहाँ हुआ, एल एच एस में, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर। और ये गुना हुआ एक वाला में, तो ये दो वाला है, ये एक वाला, तो यहाँ हमेशा लिखेंगे बाईं ओर। अब बॉक्स के भीतर सभी से गुना होगा ये, तो ये दो ऑक्सीजन से भी हो गया गुना, ये भी दो से, तो ये दोनों तो बराबर हो गया। अब देखिए यहाँ सोडियम भी है, सोडियम से भी दो गुना होगा, तो सोडियम से गुना होने से ये दो, इधर है एक, तो हम लोग को यहाँ दो से गुना कर देना होगा। अब ये दो, ये हम लोग फ्रेश वाला में लिख देंगे। तो इस तरह हीट और ट्रायल विधि का उपयोग करके हम लोग बहुत ही इजी तरीके से इसको हम लोग संतुलित कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोग को अभी तक जो संतुलित कर रहे हैं हम हीट और ट्रायल विधि का उपयोग करके, वो बहुत ही इजी तरीके से आप लोग को समझ में आ रहा होगा। आगे भी और भी इस टाइप के वीडियो बनाते रहेंगे हम। अगर आप लोग को अच्छा लगा होगा तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कुछ भी आप लोग को बोलना हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें। आगे के लिए आप लोग को धन्यवाद।